नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है CIB INDIA NEWS पर। इस वक्त जारी है खबरों की रफ्तार का सिलसिला। आइए डालते हैं एक नजर पांच खबर। आज़मगढ़ जिले के अरौला विकासखंड की पंचायत उपचुनाव का परिणाम घोषित हो गया। सुबह आठ बजे से मतगणना प्रारंभ हुई और बारह बजे तक दोनों ग्राम सभा का परिणाम घोषित हो गया, जिसमें ग्राम पंचायत सतुवहिया को अपना नया सरपंच तो वहीं कोतवालीपुर ग्राम सभा को अपना नया क्षेत्र पंचायत सदस्य मिला है। शुक्रवार को ब्लॉक कार्यालय में कड़ी सुरक्षा के बीच मतगणना हुई, जिसमें ग्राम पंचायत सतवहिया से ग्राम पंचायत प्रधान पद के लिए चार उम्मीदवारों ने अपना नामांकन किया था, जिसमें रेहाना बानो सरपंच निर्वाचित हुई हैं। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी अलीना को तेरह वोटों से शिकस्त दिया है। तो वहीं कोतवालीपुर ग्राम सभा से तीन उम्मीदवारों ने नामांकन किया था, जिसमें से प्रेमलता क्षेत्र पंचायत सदस्य चुनी गई। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी लता देवी को दो सौ तिरालीस वोटों से पराजित किया। पंचायत उपचुनाव परिणाम घोषित होने के बाद विजेता उम्मीदवारों को आरओ वासुदेव मौर्य द्वारा प्रमाण पत्र दिया गया। आज़मगढ़ जिले के अतरौलिया सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र परिसर में प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र पर सस्ती और अच्छी दवा के लिए प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के अंतर्गत जन औषधि मेडिकल स्टोर का भाजपा नेता संजय सिंह सक्कू ने फीता काटकर शुभारंभ किया। बता दें कि मोदी सरकार ने साल 2015 में प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना को शुरू किया था। आम आदमी पर से दवाई के खर्च का बोझ कम करने के लिए सरकार ने यह योजना शुरू की थी। जन औषधि केंद्र पर देश की दूसरी केमिस्ट के दुकानों से 90 प्रतिशत सस्ती दरों पर दवा मिलती है, क्योंकि ये जेनरिक दवाएं होती हैं। दुकान के संचालक विपिन कुमार गुप्ता ने बताया कि जन औषधि मेडिकल स्टोर पर दवा बाजार की अपेक्षा 70 से 80 प्रतिशत कम दाम पर रहती है, जिसमें gas, blood pressure, cardio, multivitamin सभी दवा का दाम बहुत कम रहता है। इस जन औषधि केंद्र पर कुल 300 प्रकार की दवाएं उपलब्ध हैं, जिसमें मल्टीविटामिन की दवा यदि बाजार में एक सौ पचास रुपये में मिलती है तो यह जन औषधि केंद्र पर मात्र छियालीस रुपये में उपलब्ध रहेगी। यानी कि सारी दवाएं बाजार रेट से बहुत कम दामों पर उपलब्ध रहेंगी। बलिया में जिलाधिकारी सौम्या अग्रवाल पर अधिवक्ताओं का आक्रोश कम होने का नाम नहीं ले रहा है। दरअसल मामला बैरिया तहसील में एक अधिवक्ता के साथ तहसीलदार द्वारा अव्यवहारिक कृत्य को लेकर है, जहां काफी दिनों से बैरिया तहसीलदार पर कार्रवाई की अधिवक्ता मांग कर रहे हैं। वहीं आज नाराज अधिवक्ताओं ने कलेक्ट्रेट परिसर में डीएम का प्रतीकात्मक शव यात्रा निकालकर डीएम कार्यालय पर ही प्रतीकात्मक शव को फूंक दिया और जमकर डीएम के खिलाफ नारेबाजी किया।
अधिवक्ताओं का आरोप है कि तहसील दिवस पर अपनी मांग को लेकर के गए वकील को तहसीलदार ने गर्दन पकड़कर पटक दिया। अधिवक्ताओं की मांग है कि तहसीलदार के इस कृत्य के लिए एफआईआर दर्ज हो और तहसीलदार का गैर जनपद में स्थानांतरण हो। प्रयागराज के घूरपुर थाना क्षेत्र के सारंगापुर इलाके में दबंग प्रवृत्ति के युवक विनोद कुमार यादव ने अपने ही चचेरे भाई मुकेश कुमार यादव पर हंसिया और चाकू से हमला कर दिया, जिसके चलते मुकेश कुमार यादव घायल हो गया। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। सूचना के आधार पर पहुँची पुलिस ने घायल मुकेश कुमार यादव को इलाज के लिए सीएचसी जसरा लेकर के गई, जहाँ पर अब उसकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। लोगों के मुताबिक एक पेड़ को कटवाने के लिए विनोद कुमार यादव पहुँचा था, जिस पर मुकेश और परिवार के अन्य सदस्यों द्वारा इसका विरोध किया गया, जिस पर मुकेश कुमार को विनोद ने जान से मारने की धमकी दी थी। सुबह मुकेश अपनी दुकान के निकला, तब पीछे से विनोद कुमार यादव ने हंसी और चाकू से हमला कर दिया, जिससे मुकेश घायल हो गया। हरदोई में कांग्रेस नेताओं ने कांग्रेस कार्यालय से जुलूस निकालकर महँगाई, बेरोजगारी, जीएसटी, अग्निवीरों के मुद्दों पर सरकार के विरोध में नारेबाजी की। जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में निकाले गए इस जुलूस में जिलाध्यक्ष ने कहा कि सरकार इन मुद्दों पर चर्चा से बच रही है। कांग्रेस ने महँगाई और बेरोजगारी को लेकर केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर हमलावर रुख अपनाया है और जमकर सरकार का विरोध कर रही है। कांग्रेस जिलाध्यक्ष आशीष कुमार सिंह ने कहा कि जब से मोदी सरकार आई है, कमर तोड़ महँगाई लाई है। सरकार ने अपने जनादेश को धोखा दिया है। जनता पर महँगाई की मार चल रही है और ऐसे मुद्दों की चर्चा से मोदी सरकार भाग रही है।
CIB INDIA NEWS की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएँ ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचते रहें।